फिल्म रिलीज वी जिसके गानों से लेकर फिल्म की कहानी तक काफी चर्चा में रही फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई लेकिन शूटिंग के दोरान एक ऐसा किस्सा हुआ जिसको फिल्म के एक्टर सालों तक नहीं बूर पाये थे इस फिल्म के शूटिंग 1980 में हुई थी रेखा और फारुक शेख इसमें लीड रोल में थे फिल्म के एक सीन की शूटिंग मलीहाबाद में हो रही थी और यहाँ एक रोमैंटिक सीन शूट होना था सीन में उम्रावजान यानि रेखा और नवाब सुलता यानि फारुक शेख एक नीजी जगा पर मिलते है और सीन शुरू होता है ये बात आसपास की इलाके में इतनी फैल गई थी कि मलियाबाद में शूटिंग चल रही है और रेखा भी आई हुई है यहाँ तक तो ठीक था लेकिन जैसे ही लोगों को पता चला कि रेखा एक रोमैंटिक सीन शूट करने वाली है तो शूटिंग देखने के लिए लोग बेकाबू हो गये थे लोग उस सीन को हर हाल में देखना चाहते थे देखते ही देखते माहुल इतना गरम हो गया था कि लोगों ने बंदूग तक निकाल ली थी हालाद बेकाबू होते जा रहे थे इस बात से रेखा और फारुक शेक दोनों परिशान हो गये थे साथ में मेकर्स के भी हाथ पर फूलने लगे थे हाला कि जैसे तैसे उस सीन को शूट किया गया था रेखा को इस फिल्म के लिए काफी सरहाना भी मिली और उन्हें मुख्य किरदार उम्राव के लिए राष्ट्रिय पुरसकार से सन्मानित भी किया गया 39 नैशनल फिल्म अवार्ड में उम्राव जान के लिए रेखा ने बेस्ट अक्ट्रेस और फिल्म ने चार पुरसकार भी जीते थे